नमस्कार दोस्तो स्वागत है आपका एको नई वीडियो में दोस्तो आज की जो नोटिफिकिशन लेके आए हैं भारत इलेक्टोनिक्स लिमिटेट की तरफ से काफी बड़िया रिकूट्मेंट है दोस्तों है आपा है लेकिन हापा जो वेकेंसी निखली हुई है ये एक कॉं समझ में आजाए इसी के साथ हम आज की वीडियो शुरू करते हैं दोस्तों यदि आपको नहीं पता है तो हम आपको बता दे कि हम डेली बैसिस पर आप सभी के लिए गवर्मेंट जोब के साथ सार प्राइविट जोब के अपडेट लाते हैं साथ में सीविल इंजियरिंग इसलिए आप यदि चाहते हैं तो वीडियो को पूरा एंड तक देखने के बाद वीडियो को लाइक करें चेनल को सब्सक्राइब करें अपने फ्रेंट के साथ जरूर सेयर किजिए तो चली बढ़ते हैं डेटेल नोटिफिकेशन की तरह देखे दोस्तों सबसे पहले हम बा कर सकते हैं EWS Candidates में अप्लाई कर सकते हैं 28 साल आपकी मेकजियों में होना चाहिए दो साल का experience होना चाहिए चाहिए आप Electrical से हैं Mechanical से Civils हैं ठीके और Reservation भी हैं यहाँ पर Earns के लिए 2 और EWS के लिए 1 और 35 रूपे पर मंद आपको यहाँ पर मिलने वाला है अब बात करते हैं हम यहाँ पर Training Engineer के लिए जिसमें Electrical, Mechanical, Civil वाले अपलाई कर सकते हैं इनके लिए भी यहाँ पर एक एक विकेंसी का क्राइटिरी इन यहाँ पर इन्होंने क्लिए लिए लिखा हुआ है यदि आपने Complete किया हुआ है B.E.B.Tech या B.E.C. Engineering में किया चार साल के कोर्स के साथ इन Electrical Engineering, Mechanical Engineering और Civil Engineering में तो आप इस पोस्ट के लिए एपलाई कर सकते हैं ठीके दोस्तों अब यदि हम आगे बढ़ते हैं तो यहाँ पर Training इनजिनियर के लिए बात करते हैं तो यदि आपने B.E.B.Tech है B.E.C. Engineering में किया हुआ है चार साल किया जो कोर्स होता है उसके साथ तो आप इस पोस्ट के लिए अपलाई कर सकते हैं आपका इस पोस्ट के लिए अपलाई नहीं कर सकते हैं प्रोजेक्ट इंजिनियर के लिए यहाँ पर आप देख सकते हैं कि जो आपका इनिसियल पिरेट होगा वो दो साल का होगा उसको बढ़ा के चार साल का कर दिये जाएगा तो पहले साल आपको 35,000 रुपे मिलने वाले हैं देन 40,000 देन 45,000 देन 50,000 सेलरी आपकी इहाँ पर हो जाएगी ठीक है तो काफी बड़ पर आपका तीन साल कर सकते हैं ठीक है तो देखी प्रोजेक्ट इंका आगे बढ़ता ही है तो आप अपलाई जरूर कीजिए यदि पोस्ट कॉलिफिक्सन एक्सप्रेंस के बात करते हैं यदि आप प्रोजेक्ट इंजिनियर फ़र्ष्ट के लिए अपलाई करना चाहते हैं और यदि आपने कहीं से एक साल की अप्रेंटिसिप की हुई है तो यहाँ पर काउंट होने वाली है तो यह काफी बढ़िया मौका है आपके पास लेकिन यदि आपके पाग कोई अकेडमिक या टीचिंग का या रिसर्च वर्थ का कोई एक्सप्रेंस है तो यहाँ पर अप आप नहीं कर सकते हैं मतलब वह एक्सप्रेंस के तोर पर नहीं माना जाएगा अब आगे बढ़ते हैं तो आप आप देख सकते हैं कि आपको कौन-कौन से और प्रकार की कोई भी फीस नहीं फिल करना है अब यदि हम बात करते हैं कि किस तरीके सापको सारी चीचे करना है तो आपको इनकी ओफिसल वेफसाइट पर जाना है इसकी लिंक डिस्क्रम बॉक्स में मिल जाएगी हम आपकर केरिया के ओप्शन पर किलिक करना है और जैसे उसके बाद आपका 10 marks का होने वाला है आपका meeting the basic eligibility criteria जो भी आपका experience रहा है उसके उपर आपना है अपर सारी चीज़े होने वाली है और जो वीडियो बेस्ट आपको इंटर्वी होने वाला है वो 15 marks का होगा इसे 100 marks आपको यहाँ पर आलोट किये जाएंगे सबसे अची बात सकते हैं मैं आपको किसी प्रकार की क्योरी है तो आप इन्हें इस नंबर पर या इस mail पर पूछ सकते हैं और लाज डेट जो online application की है वो 3 अगस्त है दोस्तो तो अभी आपके बाद टाइम है आप अच्छे से पूरा notification को पढ़ लिजिए ठीक है हर एक चीज को यहाँ पर सम सब्सक्राइब कर लिजिए साथ में बेल आइकन को भी हिट कर लिजिए और अपने फ्रेंट के साथ शेयर करके उनके भी आप हेल्प कर दीजिए थैंकियो फॉर वाचिंग